वो सब पीछे हटने वाले नहीं हैं।
हम्म।
वैसा वक्त आएगा ना तो गरीब मजदूर दलित जो है ना सब रोड पर सो जाएगा। पहले बोलेगा कि हमको कुचल दो, उसके बाद मेरे मकान को तोड़ोगे। गरीब का दिल तोड़ना मस्जिद तोड़ना बराबर है, गरीब का दिल तोड़ना मंदिर तोड़ना बराबर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब मान लें कि हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं और देश को जो है ना इससे तोड़ने का काम कर रहे हैं, मगर इससे देश टूटने वाला नहीं है, देश जुटने वाला है।
हम्म। हम्म। हाँ।
नेता अगर असली में नेता है, जनता को चाहने वाला है और जनता के हित में काम करना चाहता है तो उनको जाना चाहिए, डरना नहीं चाहिए।
हाँ। हाँ।
लालू यादव जुल्म के लिए, गरीब मजदूर और दलित के लिए उन्होंने आवाज उठाए।
हाँ। हम्म।
आवाज उठाने के बाद गरीब की लड़ाई लड़े, वो किसी पार्टी के पास और किसी आ, किसी के आगे झुकने का काम नहीं किया। अब कैसे ममता बनर्जी बंगाल में धरना प्रदर्शन कर गई, वैसे जाकर धरना धरना प्रदर्शन कर जाते, विरोधी में थे तो धरना प्रदर्शन करते तो कैसे रोलर चढ़ जाता, उनकी पार्टी के लोग सब बैठ जाते, वो करीब में थे।
हाँ। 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 हम्म।
बिहार तो दूरी में है, मगर आप तो करीबी में थे।
हाँ। भारत का राजनीति आजकल जो है वो पता नहीं संविधान से देश चल रहा है कि नहीं चल रहा है। कल सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगाया कि यहाँ पे कोई भी बुलडोजर नहीं चलेगा, लेकिन आदेश मिलते मिलते डिजिटल युग में दो घंटे हो गए। दो घंटे में कितने गरीबों का घर, पान वाले का घर, कोई जूस वाले का जो दुकान, जो पान वाले का दुकान, सभी का घर टूटा और कहा गया कि आदेश आने में देरी हुई इसलिए हुआ। हम यहाँ पे हैं, हमारे साथ जनता है। जो मौजूदा राजनीति है और जो बुलडोजर की राजनीति है, उस पर आप लोग का क्या कहना है?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि जब तक जो है कानून जो भी अगर कहता है, इजाज़त देता है तो कानून के मुताबिक चलना चाहिए, सभी को चलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और जब कानून समय नहीं दिया है तो उसको तोड़ना नहीं चाहिए।
हाँ।
और ऐसे भी गरीब का दिल तोड़ना मस्जिद तोड़ना बराबर है, गरीब का दिल तोड़ना मंदिर तोड़ना बराबर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई भी सरकार और चाहे कोई भी अच्छे आदमी, वो नहीं चाहते हैं कि कोई गरीब अगर परेशानी में है और भुखमरी के कगार में है तो उसको जियाने का काम करते हैं, उसको तोड़ने का काम नहीं करते हैं।
हम्म। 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 हाँ।
कुछ लोग जो है हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम करके देश को जो है
कुछ लोग नहीं, कौन लोग वो बताइए।
नहीं, कौन कैसे मने, जैसे कि कुछ लोग की बात बता रहे हैं, जो विचारधारा में आता है वही ना बताएंगे।
हाँ। हाँ।
अब मान लें कि हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं और देश को जो है ना इससे तोड़ने का काम कर रहे हैं, मगर इससे देश टूटने वाला नहीं है, देश जुटने वाला है।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
इसलिए कि हमेशा हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब आपस में भाई भाई ये चल रहा है।
हाँ।
अब कोई सिस्टम अपना बना लिया है, कोई गंदा ख्याल जोड़ लिया है, मगर इस ख्याल को ख़त्म करना चाहिए।
हम्म।
हिंदुस्तान के अंदर में सभी हिंदुस्तानी हैं और इस देश के लिए हर कोई को अच्छा सोचना चाहिए, चाहे गरीब हो या मजदूर हो या दलित हो।
हम्म। हाँ। लेकिन हम कह रहे हैं कि जो इस पर पॉलिटिक्स करते हैं, जो अपने आप को कहते हैं कि हम सेकुलर पार्टी हैं, ये देश जो है भारत के संविधान में लिखा हुआ है ये धर्मनिरपेक्ष देश है, वो लोग क्यों चुप हैं? जो वोट लेते हैं मुसलमानों का, लेकिन चुप्पी बनाए रहते हैं। हम यहाँ का जो मुख्य विपक्षी पार्टी है राष्ट्रीय जनता दल, उसकी बात कर रहे हैं। क्यों एमआईएम के असदुद्दीन ओवैसी ही वहाँ पे गए और कोई बड़ा नेता क्यों नहीं गया? राहुल गांधी क्यों नहीं गए? मनोज झा क्यों नहीं गए? जो भी बड़ा नेता है क्यों नहीं गए?
देखिए, सबसे बड़ी बात है, जो नेता अगर असली में नेता है, जनता को चाहने वाला है और जनता के हित में काम करना चाहता है तो उनको जाना चाहिए, डरना नहीं चाहिए।
हाँ। हाँ। हाँ।
अब वहाँ झगड़ा हो रहा है, लड़ाई हो रहा है तो नेता नहीं जा रहे हैं, अब वोट के लिए आगे आ रहे हैं, ये अच्छा उचित नहीं है।
हाँ। हाँ। हाँ।
उसमें जितने भी विरोधी जो है, जितने विरोधी के नेता हैं, जो माने कि विरोधी का ताकत होना चाहिए, उसको वहाँ जाना चाहिए और देख रेख करना चाहिए और उसका सेवा करना चाहिए।
हाँ। हाँ। हम्म, हाँ। हाँ।
उसको क्या कमी बेसी है, खाने की कमी है, पानी की कमी है, उसको जो है ना आश्वासन देना चाहिए और उसका साथ देना चाहिए, इसलिए कि साथ देना जरूरी है।
हाँ। हाँ। साथ देना चाहिए। हाँ, लेकिन हम कह रहे हैं चचा कि एगो बात बताइए कि मुस्लिम के नाम पे वोट तो सब लेता है, ठीक, लेकिन आज टारगेट किया जा रहा है कहीं ना कहीं कई ऐसे घटना मिले जहां दोनों बाजू कटे हुए हैं, लेकिन उस पर पत्थर फेंकने का आरोप लगा दिया गया है, तो कहीं ना कहीं टारगेट किया जा रहा है। हम कह रहे हैं कि जो इसके नाम पे राजनीति करते हैं, जो वोट लेता है, अभी इफ्तार पार्टी चल रहा है हर राजनीतिक पार्टी, कल नीतीश कुमार भी इफ्तार पार्टी में गए थे और कल लालू यादव के यहाँ इफ्तार पार्टी है, लेकिन उस पर कौन बोलेगा जो जुल्म हो रहा है?
देखिए, जुल्म के लिए तो आरजेडी जो थे, लालू यादव जुल्म के लिए, गरीब मजदूर और दलित के लिए उन्होंने आवाज उठाए।
हाँ। हम्म,
आवाज उठाने के बाद गरीब की लड़ाई लड़े, वो किसी पार्टी के पास और किसी आ, किसी के आगे झुकने का काम नहीं किया।
हम्म,
उन्होंने गरीब मजदूर अल्पसंख्यक सबको लेकर के चले।
हाँ,
अब जो पार्टी जीत गया सब फंसाने के लिए इनको पड़ा हुआ, अब फंसा करके इनको लास्ट में जेल भेजने का भी काम कर दिया।
हाँ, हाँ, हाँ,
तो लालू यादव जो है वो कोई ऐसा वैसा यादव नहीं है, उनका दिल कोई छोटा मोटा नहीं है।
हम्म,
लालू यादव का दिल बहुत बड़ा है और गरीब के मजदूर के लिए वो लड़ाई लड़ते हैं।
हाँ, हाँ,
मगर अभी हमारे लालू यादव की तबीयत तो ठीक है नहीं।
हाँ, बेटा है ना चचा?
हाँ तो बेटा है तो बेटा जाएगा ना, वो थोड़ी ना रुकेगा, वो जाएबे करेगा, सब तैयार है।
हाँ, कहाँ कुछ बोला कल, कहाँ कुछ बोला?
बोलेगा नहीं बोला है तो बोलेगा, काहे नहीं बोलेगा?
हाँ, हाँ,
जब उसका बाप जो है ना गरीब मजदूर के लिए लड़ सकता है, दलित के लिए लड़ सकता है, वो क्यों नहीं बोलेगा?
हाँ।
तेजस्वी यादव भी बोलेंगे, तेज प्रताप भी बोलेंगे, सभी आवाज उठाएगा इसको।
एक वो कहावत है कि जब चिड़िया चुग गई खेत तो फिर आप चिड़िया को पकड़ के क्या कर लीजिएगा। कल जरूरत थी, कल जिस प्रकार से पानी का नलका तोड़ दिया गया, एक गुप्ता कॉर्नर पान का दुकान था रमन झा का, उसका दुकान तोड़ दिया गया, क्यों ये लोग चुप हैं?
देखिए, सबसे पहले तो दिल्ली में सरकार केजरीवाल की है,
हाँ, लेकिन पुलिस उनके अधीन नहीं है।
अधीन नहीं होने से क्या होगा?
हाँ, हाँ,
अब कैसे ममता बनर्जी बंगाल में धरना प्रदर्शन कर गई, वैसे जाकर धरना धरना प्रदर्शन कर जाते, विरोधी में थे तो धरना प्रदर्शन करते तो कैसे रोलर चढ़ जाता, उनकी पार्टी के लोग सब बैठ जाते, वो करीब में थे।
हाँ। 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 हम्म।
बिहार तो दूरी में है, मगर आप तो करीबी में थे, आप वहाँ धरना प्रदर्शन कर देते।
हाँ। हाँ।
अगर गरीब मजदूर का वोट लेकर के आप दिल्ली में सरकार बना सकते हैं तो क्या इसके मतलब ये नहीं है कि हम वहाँ पर जाके गरीब के लिए धरना प्रदर्शन करें और वहाँ पर बैठने का काम करें?
हम्म।
वहाँ पर अगर इनके केजरीवाल की पार्टी अगर पूरी बैठ जाती तो क्या बुलडोजर चल जाता?
हम्म।
कभी जिंदगी में नहीं चलता।
हम्म।
ये इन लोग चाहते नहीं है। अगर ये चाहते तो ऐसा टूटता नहीं, वहाँ पर रुकावट जरूर होता और लोग को शांति होता, वहाँ पर लोग जो ना और उनका ही वोट बढ़ता।
हम्म। हम्म।
ये कोई जरूरी नहीं, अच्छा काम जो भी नेता करेगा और जो नेता डरेगा तो वो तो फिर आगे कभी नहीं बढ़ेगा।
हम्म। हाँ।
जनता के साथ उसको लगना चाहिए, लड़ना चाहिए और हर हिसाब से उसको साथ चलना चाहिए।
नफरत कौन फैला रहा है चाचा ये बताइए हमको।
आप पहले ही बताइए, आपने बोल रहे हैं, आप मीडिया वाले हैं कि नफरत कौन फैला रहा है।
हाँ। हाँ। हाँ।
पहले बताइए कि आपसे कोई चुका हुआ है, मीडिया वाला से कोई बचा हुआ है?
नहीं।
आप सब जानते हैं कि नफरत कौन फैला रहा है, ये तो आप अच्छी तरीके से जान रहे हैं, हमको बताने की क्या जरूरत है, कोई जरूरत नहीं।
हाँ। कैसे भाईचारा आएगा आप बताइए।
अब भाईचारा आने के लिए जो है ना, अब पुराना जो विचारधारा है उसी विचारधारा को लेकर के अगर लोग चलेंगे तो समझ लीजिए कि विचार हम लोग का सही रहेगा और पुराना मिलाप जो है वही मिलाप फिर नई तरीके से उज्जवल होगा।
हाँ। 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 अभी कहा जा रहा है कि बिहार में भी बुलडोजर की राजनीति चालू होगी।
देखिए बिहार के अंदर में तो समझ लीजिए शुरू से जो है ना चल रहा है, कभी जंगल राज चल रहा है, कभी मंगल राज चल रहा है, कभी कुछ चल रहा है।
हाँ। हाँ। हाँ।
और जब बुलडोजर की आप बात कर रहे हैं तो बुलडोजर की राजनीतिक बिहार में नहीं चलेगा, इसलिए नहीं चलेगा, ना बिहार में चलेगा ना बंगाल में चलेगा।
हाँ। हाँ।
इसलिए कि यहाँ पर जो भी लोग हैं वो सब पीछे हटने वाले नहीं हैं।
हम्म।
वैसा वक्त आएगा ना तो गरीब मजदूर दलित जो है ना सब रोड पर सो जाएगा। पहले बोलेगा कि हमको कुचल दो, उसके बाद मेरे मकान को तोड़ोगे। ये बिहारी जो है ना पीछे हटने वाला नहीं है। आप कानून अगर उस पर चढ़ के चला जाएगा तो तोड़ दीजिए, जब हम ही मर जाएंगे तो घर रह के क्या होगा।
हाँ। हाँ। सही बात है, आपने एकदम सही बात बोला, एकदम से।
ये बात है।
ताली बजाओ, ताली बजाओ। अच्छा एक अंतिम सवाल और, अब मुसलमान का प्रतिनिधित्व करने वाला कोई नेता आपको दूर दूर तक दिखाई दे रहा है जो बात कर रहा है मुसलमान का?
आपको हम एक बात बता देते हैं, मुसलमान जो बार बार जो है लोग एक ही आवाज करते हैं, एक ही आवाज करते हैं लोग मुसलमान, मगर हम हिंदुस्तान में हैं, ठीक है ना।
बताइए। हाँ। हम्म। हम्म।
हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब आपस में भाई भाई हैं।
हम्म।
अगर जिस दिन हम लोग एकजुट हो जाएंगे, एकजुट जिस दिन हम लोग हो जाएंगे तो कोई चीज फूट नहीं होगा ना कोई चीज टूटेगा।
हम्म।
और सरकार भी जो है ना जो अबल तबल कर रही है ये भी नहीं चलेगा, सबको बर्बाद करने का काम कर देगा।
हाँ। अबल सबल कर
जनता खाली एकजुट हो जाए और तमाम गरीब मजदूर एक साथ हो जाए और जो उचित काम है, उचित लड़ाई, देखिए चाहे मंदिर हो या मस्जिद हो, वो भी भगवान का घर है, ये भी अल्लाह का घर है।
हाँ। हाँ। हाँ।
कोई अच्छे लोग नहीं चाहते हैं कि हम जो है ना किसी का मस्जिद तोड़ दे या किसी की मंदिर तोड़ दे, या कोई अच्छा आदमी नहीं चाहता, ना अच्छा मुस्लिम चाहता है और ना अच्छा हिंदू चाहता है।
हाँ। हाँ।
ये तो आप हमेशा मीडिया के अंदर में देख रहे हैं।
हाँ। हाँ हाँ।
तो ऐसा कभी हुआ है और ना कभी ऐसा होगा।
हाँ। हाँ।
और सुन लीजिए, शैतान जान नहीं मारता है, परेशान करता है।
हाँ। हाँ।
तो परेशानी ज्यादा दिन नहीं रहेगा।
हाँ। हाँ।
अब जनता हिंदू मुस्लिम सिख जो है सब एक साथ मिल कर करके एकजुट जो अब चलेंगे ना तो सब सही हो जाएगा।
हाँ। हाँ।
चैनो अमन हिंदुस्तान पहले से भी है और आज भी रहेगा। और हिंदुस्तान किसी का बाप का नहीं है, सबका है।
हाँ। हाँ। हाँ।
हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी का हिंदुस्तान है। तो इसके लिए हम लोग को टेंशन नहीं लेना है। अगर कोई गड़बड़ा रहे हैं तो उससे दोस्ती का जो है ना हाथ बढ़ाना होगा और जो शैतान अपने बीच में जो इन्ने तन्ने अबल तबल कर रहे हैं उसको लोग हटाने का काम करेगा।
हाँ। हाँ। काम करे।
और दिल से जब उसको हटाने का काम करेगा तो आपस में सब सटने का काम करेगा।
हाँ। एक सवाल और, ये चचा नीतीश कुमार काहे चुप हैं? मुजफ्फरपुर में झंडा उंडा गाड़ दिया गया मस्जिद पर, बड़ी चुप चुप रह रहे हैं आजकल।
देखिए,
हाँ।
चुप चुप गुपचुप जो कर रहे हैं, ये लोग अगर चाह जाएं कि हम अगर आवाज उठाएं तो समझ लीजिए कि कोई भी आदमी अगर किसी भी चीज के लिए, अच्छे चीज के लिए अगर कदम बढ़ाएगा तो वो आगे को ओढ़ जाएगा।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
अगर वो कदम नहीं बढ़ाएगा तो अपने आप पीछे को ओढ़ जाएगा।
हम्म।
इसमें समझाने के कोई जरूरी नहीं है, ना किसी को कोड बताने की जरूरत है। नीतीश कुमार हो चाहे कोई भी हो, या लालू यादव हो या कोई भी पार्टी हो, कदम को जो आगे बढ़ाएगा और अच्छा काम में बढ़ेगा, चाहे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबको साथ लेके चलेगा और सबके सिस्टम को समझेगा, सबके दुख को समझेगा, तो वो नेता आगे बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता जाएगा, उसको कोई रोक नहीं सकेगा।
हाँ। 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 एकदम शानदार बात आपने बोला चचा। ठीक है, इसको यहीं समाप्त करते हैं। दूसरा सेगमेंट भी हम लोग चालू करेंगे। फिलहाल Janta Junction आप देख रहे थे, सनी हमारा नाम है। चचा का अगर आपको बात पसंद आए तो एकदम साई साई एकदम शेयर कीजिए, और जो यहाँ देख रहे हो अभी साई साई शेयर कीजिए। Youtube पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, Facebook पेज को देख रहे हैं तो लाइक फॉलो करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।